आज की एनर्जी चैनल कर रही हूँ आप लोगों के लिए। twinflames collective में क्या एनर्जी चल रही है, साथ ही साथ मैं आप लोगों को कुछ वार्न भी करना चाहती हूँ। तो बिल्कुल <clears throat> इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर सुनिएगा, जिसमें आपके लिए बहुत एक क्लियरली मैसेज है जो कि आप इन दिनों फील भी कर पा रहे हो। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आज हमारे स्वतंत्रता दिवस के अवसर पे लेट ही सही दोस्तों, लेकिन मैं आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ देती हूँ और I love my India. So चलिए लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो twinflames collective में क्या चल रहा है? twinflames collective में दिस टाइम पूरी तरह से डिवाइन इंटरवेंशन, बिल्कुल क्लियर कट डिवाइन इंटरवेंशन, पूरी तरह से जर्नी डिवाइन के हाथ में। आज ये चौथी बार हो रहा है कि मैं वीडियो बनाने की कोशिश कर रही हूँ, रिकॉर्ड करने की, और कुछ ना कुछ हर बार ऑब्स्टेकल आ रही है, क्योंकि शायद मुझे ये एनर्जी चैनल नहीं की जा मतलब करने दे रहे हैं, करने देना चाहते, या फिर जो वार्निंग मैं आपको आगे चल के देने वाली हूँ उसको आपको आप तक नहीं पहुँचने देना चाहते। तो तीन बार ऐसा हुआ है कि मैंने ये वीडियो बनाने की, स्टार्ट करने की, रिकॉर्ड करने की कोशिश की, लेकिन कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ ऐसा, मतलब इतना शोर शराबा मच रहा था, या तो ऐसा कुछ हो गया या तो कोई आ गया, बस मुझे वहीं पे स्टॉप कर देना पड़ा। लेकिन अभी इस टाइम में अब बिल्कुल छत पे आके पूरा मूड बना के मैं नहीं, मुझे ये रिकॉर्ड करना ही करना है। तो पास वाली छत से अब आवाज़ें आना स्टार्ट हो गई, तो अगर आपको कोई भी आवाज़ आती है तो प्लीज़ डोंट माइंड। चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब हम, अब मैं इसको कंटिन्यू करूँगी, अब मैं इसको बंद नहीं करूँगी। तो <clears throat> मैंने आपको जैसा कि बताया कि full divine intervention this time in the twinflames collective, twin flame collective की लाइफ में, उनकी जर्नी में पूरी तरह से डिवाइन अपना इंटरवेंशन करते हुए। एंड एंजल्स तो एक तरह से आप ऐसे मान लीजिए कि आपकी जैसे पहले स्पिरिट गाइड्स आपके या एंजल्स आपके uh, उस फॉर्म में रहते थे कि आपको हेल्प करना, आपको पैम्पर करना, आपको गाइड करना। अभी के टाइम पे ये मान लीजिए कि they are like your soul, मैं तो कहूँगी कि ऐसा फील हो रहा है जैसे soul army, they are protecting you like army. तो बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा सो ट्विन फ्लेम कलेक्टिव में ये एनर्जी स्प्रेड हो रही है कि कहीं ना कहीं जब रीयूनियन का टाइम आ रहा है तो डीमोटिवेट करने की कोशिश की जा रही है, पीछे खींचने की कोशिश की जा रही है नेगेटिव फोर्सेस या नेगेटिव एनर्जीज़ के साथ।
डीएफ जो है वो अपनी जर्नी में <clears throat> अपने लास्ट साइकिल्स को कंप्लीट कर रही हैं और बहुत सारी डीएफ्स को, मैं कह रही हूँ बहुत सारी डीएफ्स को उनकी ओल्ड सिचुएशन में ले जाके वापस पटका जाएगा, जिससे वो उस साइकिल को पहले फुली क्लोज़ करें तब वो आगे बढ़ें। क्योंकि बहुत सारी डीएफ से ऐसा हुआ था कि कहीं ना कहीं कुछ बाकी रह गया है, उसको अब चुकाने का टाइम है। बिल्कुल आपको ले जाके एक ऐसे पेनफुल, वो वापस उसी पेनफुल दौर में शायद वापस डाल दिया जाएगा। लेकिन हाँ, ये भी गारंटेड है कि आप फ्री हो जाएंगे, आप फ्रीडम पा लेंगे, क्योंकि ये लास्ट रिलीज़ होगा आपका, लास्ट साइकिल। ये साइकिल जो कोई पर्टिकुलर पेनफुल साइकिल है वो आपका एंड होने पे आया है, तो ये साइकिल को आपको एंड करना है तभी आप आगे बढ़ पाओगे। तो इसलिए आपको ले जाके वापस उसी पेनफुल सिचुएशन में डाला जाएगा ताकि आप उस साइकिल को एंड करो। वहीं डिवाइन मैस्कुलिन भी अपने कर्मा रिलीज़ करते हुए, कार्मिक रिलीज़ करते हुए, बहुत ज़्यादा कार्मिक फेस करते हुए डिवाइन मैस्कुलिन, लेकिन एक बहुत एक सरप्राइजिंग फैक्ट है कि अब वो पहले जैसा पेन, पहले जैसे सफरिंग में नहीं है। अब पता है आपको स्ट्रेंथ के साथ रिलीज़ कर रहे हैं, वो स्ट्रेंथ के साथ वो फेस कर रहे हैं अपने कार्मिक को, यानी कि उनको रियलाइजेशन के साथ वो कर रहे हैं, ना कि दुख, तकलीफ़ और पीड़ा के साथ की जो ज़बरदस्ती यूनिवर्स उनसे करवाते थे वैसा नहीं। अभी फुल रिकॉग्निशन के साथ वो अपनी जर्नी में आगे बढ़ने को कुछ हद तक इंटरनली खुद को प्रिपेयर कर चुके हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया है कि वो चाहें या ना चाहें वो इसका हिस्सा हैं। तो ये है डिवाइन मैस्कुलिन और डिवाइन फेमिनाइन साइड की energy for today. Divine feminine जो है वो अपनी स्ट्रेंथ में, लेकिन स्टिल मैं बता रही हूँ कि आपको पेन, उसी पेनफुल सिचुएशन, उसी पेनफुल कार्मिक साइकिल, अगर आपका कोई साइकिल रह गया है ना, आ, आ, खुला रह गया है, चालू रह गया है, तो उसको क्लोज़ करवाने के लिए आपको वापस उस पेनफुल उस कंडीशन में डाला जाएगा। लेकिन आप जो है सक्सेसफुली उसको इस टाइम पे रिलीज़ कर पाओगे, इस टाइम पे उस साइकिल को आप ख़त्म कर पाओगे और आप अपनी सोल जर्नी को ना आगे कंटिन्यू कर पाओगे। जो जो लोग फील कर रहे हैं ऐसा कि वापस कार्मिक लौट के आ रहे हैं उनके, या कोई जो सिचुएशन, कोई जो let go हो चुका था वो वापस आ रहा है, तो समझ जाना वो अपना साइकिल एंड करने के लिए आपकी लाइफ में आ रहा है। इस बार ये साइकिल एंड हो जाएगा। नेक्स्ट थिंग है, अगर डीएम साइड का आपको किसी भी टाइप का लगता है, कोई एनर्जी फील होती है, कोई भी एनर्जी आपको कैच हो रही है, तो बिलीव मी आप सेल्फ फोकस्ड रहिए, खुद पे फोकस्ड रहिए, उसको ज़्यादा फोकस मत करिए, उसको ज़्यादा स्ट्रेंथन मत करिए। अगर कोई भी किसी भी टाइप की एनर्जी, मैं तो कहूँगी अगर आपको रिसीव हो रही है, बट आप उसको स्ट्रेंथ मत दीजिए, उसको अपनी एनर्जी मत दीजिए, क्योंकि आ, वो ये उनकी अपनी जंग है, ये उनको लड़नी है, आप उसको डिले कर देंगे तो आप उसको डिले क्यों कर देना चाहते हैं अपनी एनर्जी दे के? अपनी एनर्जी मत दीजिए, जस्ट उनको गॉड के हाथों में, डिवाइन के हाथों में सरेंडर कर दीजिए अपने काउंटर पार्ट को एंड उनकी जर्नी को सरेंडर कर दीजिए। आप कोई नहीं है उनकी जर्नी को करना करवाने वाले, ठीक है। तो बहुत सारी डीएफ्स के साथ अभी मैंने देखा है ऐसा हुआ है कि एनर्जी लेके और फरार आए, आ, बड़े रिग्रेट के साथ आए, पछतावे के साथ, पेनफुल एनर्जीज में आए और फिर ली एनर्जी और ठीक है तो टाटा बाय बाय कर दिया। तो क्यों अपने साथ ऐसा कुछ भी होने देना है अपने, वो उनकी जर्नी है। देखिए मैंने कई बार पहले भी कहा है कि चाहे आप लोग एक स्प्लिट सोल्स हैं, लेकिन फिर भी आप इस धरती पे पर्टिकुलर मतलब इंडिविजुअल्स हैं आप, ठीक है, अलग अलग व्यक्ति हैं आप। तो वो आपकी जर्नी आपको करनी है, उनकी जर्नी उनको करनी है। आपके खुद के कर्मा कार्मिक कितने हैं, क्यों आप उनके कार्मिक भी शेयर करना चाहते हो, क्यों आप उनका कर्मा भी शेयर करना चाहते हो? तो ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। उनके कर्मा में अपना हिस्सा कतई नहीं लेना है आपको। आपको अपनी जर्नी पे फोकस होना है, अपनी लाइफ पे फोकस्ड होना है। वो अपनी जर्नी कर लेंगे, उनके लिए भी डिवाइन है, यूनिवर्स है, एंजल्स हैं, सब हैं उनके लिए भी। So you need not to protect them और help them in any way, ठीक है। अब मैं आ जाती हूँ उस बात पे जो मैं आपसे करना चाह रही थी। डी एफ्स प्लीज़ आप ध्यान रखिएगा, इस टाइम पर बहुत सारा ईविल स्पेल या ब्लैक मैजिक आपके ऊपर थ्रो हो सकता है। आप ऐसे अटैक्स फील कर सकते हो। सडनली आपकी हेल्थ का कोई इश्यू हो सकता है या आपको कोई लॉसेज हो सकते हैं, क्योंकि अभी ये जो अभी जो एनर्जी चल रही है इसके बाद ना आपको बहुत सा मटेरियल गेन मिलेगा और आपके डीएम को बहुत सारा स्पिरिचुअल गेन मिलेगा। तो ज़रूर से आप नज़र में आ सकते हो, आप ब्लैक मैजिक में आ सकते हो, आप आप पर इंटेंशनली कोई ईविल स्पेल थ्रो कर सकता है, आप पे ब्लैक मैजिक हो सकता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। मैंने पहले के वीडियोस में ब्लैक मैजिक के साइन बताए हैं, साइन एंड सिम्टम्स बताए हैं। अचानक लॉस होना, कंफ्यूजन, डिल्यूजन की स्थिति में रहना, आपका बिल्कुल जो है अपने काम से मन उचाट हो जाना, आपका काम में दिल ना लग पाना, आपका काम चल ना पाना, सब कुछ करते हुए भी आपके फाइनेंसेस में लॉस होना, आपकी एनर्जी में लॉस होना, आपका हेल्थ इश्यू कोई निकल के आ जाना, सडनली आपका बहुत सारे लड़ाई झगड़े होने लग जाना, मतलब लाइफ में जो कुछ भी उल्टा चल रहा है, तो अपने आपने प्रोटेक्शन शील्ड को बिल्कुल इंटैक्ट करके रखिए, प्रोटेक्शन शील्ड में रहिए, प्रोटेक्ट करके रहिए अपने ऑरा को। यही मेरे को आपको बताना था, क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी है जहाँ पे ब्लैक एनर्जी जो है, ब्लैक या एनर्जी वैम्पायर जो है वो आप पे अटैक करने के लिए तैयार बैठे हैं। तो अपना ध्यान रखिए। Thank you so much. मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आप लोगों को मेरी कोई हेल्प चाहिए, पर्सनल गाइडेंस चाहिए या आपको Tarot Card Reading चाहिए तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा नंबर मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे आके मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और मुझसे मेरे साथ session booking कर सकते हैं। Definitely I can help you. So thank you so much दोस्तों, बाय।